दोस्तों दुनिया भर में लोग भूत प्रेथ, आत्मा और इनी जैसी शेक्तियों पर विश्वास करते हैं हाला कि इन्हें सच नहीं माना जा सकता पर इस बात को भी जुटलाए नहीं जा सकता कि दुनिया में कोई भी चीज पूरी तरह असंभा हो है आईए आज हम बताते हैं आपको कुछ ऐसे ही साइन्टिफिक तथियों के बारे में जो आपको ये समझाने की कोशिश करेंगे कि आखिर लोगों को भूत दिखते और महसूस क्यों होते हैं और क्या होती हैं के पिछे की वग्यानिक सच्चाई सामोहिक भ्रम एक ऐसी स्थिती होती है जब कोई इनसान कुछ ऐसी चीज़ां को सिर्फ इसलिए मानने लगता है क्योंकि बहुत लोगों से मानने लगे हैं सामोहिक भ्रम लोगों में डर फैलने से पैदा होने लगता है और जंगल में लगी आग की तरह अने लोगों को भी फैल जाता है आपने सामुहित भ्रहमगी कई घटनाय सनी होंगी जैसे की दिली का काला बंदर नाम का एलियन जिसको लेकर डर इतना फैल गया कि पहले तो सिर्फ एक दो घटना ही हुई पर बाद में हर दूसरा आदमी काला बंदर के नाम से एक रहसमी जैनवर देखने लगा जो छट पर सो रहे लोगों को काट लेता था या फिर उन्हें छट से नीचे फेक देता था जबकि असलियत में इस घटना के पीछे सिर्फ एक मासुम सा बंदर हो सकता था पर हर एक नए किस्ते के साथ इस भ्रहम में और चीज़ें जूटती गए जैसे की काला बंदर एलियन था काला बंदर भूत की तरह गाया भूजाता था और काला बंदर एक रोबोर्टिक जानवर था भूत बुलाने के कई तरीकों में भूत का दिखना और महसूस होना ये भी इसी प्रक्रिये का प्रभाव हो सकता है दोस्तों एक और भूतिया एसास के बारे में आपने जरूर सुना होगा जैसे की किसी चीज़ का अपने आप हिलना ये आपने आप पड़े पड़े का अपने लगना इसे समझाने के लिए मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इनसान सिर्फ 20 हर्ट से लेकर 20,000 हर्ट्स फ्रिक्वेंसी तक की आवाज सुन सकता है 20 से नीचे की आवाज हम सुन नहीं सकते और इन आवाजों को कहा जाता है इन्फारेड साउंड हम भले ही इन्हें सुनना पाएं पर हम इन्हें महसूस जरूर कर सकते हैं जिसकी वज़े से इन्फारेड आवाजें हमरी आँकी पुतलियों को इस तरह हिला देती है कि हमें सामने पड़ी चीज हिलती हुई लगती है पेट में इसका असर होने से हमें थोड़ा ज्यादा अच्छा लगने लगता है या फिर ज्यादा बुरा महसूस होने लगता है इन्ही दोनों बातों को इन्सान जोड़ कर एक गूतिया ऐसास समझने लगता है इंफरेड आवाजें, तुफान, हावा और यहां तक के घर के इलेक्टिक समान दोरा भी बढ़ जाती है नमबर तीन, आयन्स और तापमान में बदलाव आयन्स हमारे एर्दगित फैले वो अडू होते हैं जिन में पॉजिटिव या निगेटिव चार्ज होता है आपने भूतों से जुड़े कई टीवी शोज और मुवीज में दिखा होगा कि भूत ढूनने वाले इलेक्ट्रो मेगनेटिक डिवाइस का इस्तमाल करते हैं जो आसपास के बदलाव को पकड़ लेता है तो असल में ये होता है कि सूरज की किर्णों के कारण आयन्स के चार्ज में बतलावा जाता है जिनकी वज़े से उनका चार्ज पॉजिटिव से निगेटिव या निगेटिव से पॉजिटिव बन जाता है अगर आपके आसपास नेगेटिव चार्ज होता है तो आप शांत महसूस करने लगेंगे जबकि positive चार्ज होने पर बेचैनी सी होने लगती है इसलिए भूतिय घरों में लोगों को अचानक बेचैनी या अचानक अच्छा लगने की भावना आने लगती है क्योंकि उन घरों में आयन से अपना चार्ज बदलते रहते हैं आपने ये भी सुना होगा कि भूतों के आसपास होने से शरीर में सिरहना आ जाती है या फिर भूत के आसपास होने से अचानक गर्मी या ठंडक महसूस होने लगती है यह होता है तापमान के अचानक बदलने से जब बड़ी घरों में तापमान एक समान नहीं होता तो तापमान एक जगे से दूसी जगे उसे बैलनस करने के लिए दोड़ता रहता है और इसी वज़े से हो जाता है तापमान में अचानक बदलाओ दोस्तों पूरा इंटरनेट भूत पेतों को दिखाने वाली फोटो और वीडियो से भरा पड़ा है जिरहें कई लोग भूत होने का सबूत भी मानते हैं पर अगर दुनिया मेतने सारे डिजिटल सबूत मौझूद हैं तो फिर हम भूतों को क्यों नहीं मानते हैं वो इसलिए क्योंकि कैमरा और ऐसे आने डिवाइसों में भरोसे रखना उचित नहीं है क्योंकि ये सभी डिवाइस आसपास की किसी भी उरजया को पकड़ कर अजीबो गरीब फोटो दिखा सकते हैं आप मैंसे कई लोगों ने देखा और सुना होगा कि आपका फोन ये टीवी आसपास के सिगनल पकड़ कर आपको सुनाने और दिखाना चालू कर देता है इसी तरह कई बार ये कैमरा दो अलग-अलग फोटो को एक साथ दिखा कर भूती आहसास करा सकते हैं ये तो हुई डिवाइसों की खुद की दिक्कत पर आप जानते हैं आजकल एडिटिंकर जमाना है फोटो से लिकर वीडियो तक कुछ भी मिंटों में बदला जा सकता है और ये बदला इतना सहज होता है कि बिलकुर असली लगने लगता है नमबर पांच हमारा जादूई दिमाग इंसानी दिमाग की पूरी शमता का तो हम अभी अंदादा भी नहीं लगा सकते हैं पर हम ये जानते हैं कि हमारा दिमाग भ्रहम पैदा करने की पूरी शमता रगता है इंसानी दिमाग के कुछ हिसमा को अगर ठीक सिगनल भेल जाए तो आखे उन चीज़ों को भी दिखाना चालू कर देती है जो वहाँ है ही नहीं और कान उन्हीं चीज़ों को सुनाना वैसे तो ये दिमाग को कोई मानसिक अगात लगने पर अपने आप ही होता है पर बाहरी चीज़ें भी कभी कपारुस केंदर को एक्टिवेट कर देती हैं जैसे कि कई टेस्ट किये गए हैं जिनमें दिमाग को इलेक्ट्रिक चार्ज देने पर उन्हें उन जैसा हमशकल उनके सामने दिखने लगता है या फिर ऐसे लोग दिखने लगते हैं जिनसे वो बहुत पहले मिले थे कार्बन मोनोकसाइट नाम की एक गैस भी जो बिना खुश्बू के होती है उसे सुनने पर भी इनसान को अजीबो गरीब चीज़ें सुनाई और दिखाई पढ़ने लगती है कई भूतिया घरों को जब जाचा गया तो वहां कार्बन मोनोकसाइट की लीकेज मिली जो घर में रहने वाली लोगों को भूतिया चीज़ दिखाने लगती थी दोस्तों आत्मा और ऐसे अन्य प्राणियों का टॉपिक तो हमेशा चर्चा का विशह रहेगा पर क्या आप इन पर विश्वास करते हैं नीचे कमेंट करें और अगर आपने कभी उने महसूस किया हो तो वो भी बताएं बगी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ये साथ ऐसे आजबुद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ये बिल्कुल फ्री हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अलवीड़ा